कुआँ में कुआँ नहीं।
जोहार, nayidishyein में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ निधि कुमारी। कला के कई आयाम होते हैं और हर आयाम की अपनी खूबसूरती। चित्रकला कला का वो आयाम है जिसे अपने एक्सप्रेशन के लिए शब्दों की ज़रूरत नहीं होती। कहते हैं ना कि एक चित्र खुद में हज़ारों शब्दों को समेटे होती है। कुछ ऐसे कलाकार होते हैं जो कैनवस पे अपनी उलझनें उतारते हैं, तो कुछ ऐसे जो समाज में मौजूद समस्याओं की तरफ हमारा ध्यान आकर्षित करते हैं। कुछ ऐसे भी होते हैं जो वेस्ट और डिस्कार्डेड मटेरियल्स को इस तरह ट्रांसफॉर्म करते हैं कि उस art फॉर्म का एंड रिजल्ट देखकर उस पर विश्वास करना नामुमकिन सा हो जाता है। आज हमारे साथ स्टूडियो में जो गेस्ट मौजूद है, उन्होंने इन तीनों ही एरिया में महारत हासिल कर रखी है। वो अपनी art पेंटिंग्स के लिए न सिर्फ राज्य में बल्कि देश भर में काफ़ी प्रसिद्धि उन्हें हासिल हुई है। हम अपने स्टूडियो में स्वागत करना चाहेंगे कलाकार एवं उसके साथ kalakosh के फाउंडर विकास अग्रवाल का। विकास, आपका हमारे कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
आपका भी धन्यवाद मुझे यहाँ बुलाने के लिए।
बिल्कुल, जैसा हमने अ, शुरुआत में ही कहा कि कला एक इसके साथ एडवांटेज ये होता है ना कि आपको लोगों की अटेंशन मांगने के लिए आवाज़ देने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि उसमें ये खूबसूरती होती है कि लोग अपने आप उसकी तरफ आकर्षित हो जाते हैं।
बिल्कुल।
अ, मैं सबसे पहले आपकी जर्नी से शुरू करना चाहूँगी कि इस फील्ड में आपकी जो स- अ, जर्नी थी वो किस तरीके से शुरू हुई?
अ, अगर जर्नी की बात करूँ तो अ, मेरा ज- जैसा होम टाउन है, मेरा नाम है विकास और मेरा होम टाउन जो है वो है खूंटी ज़िला के तोरपा का रहने वाला हूँ मैं। और मेरा पूरा बचपन वहीं बीता और पेंटिंग में इंटरेस्ट में मतलब मुझे था बचपन से, जो भी चीज़ें मिलती थी मैं उस चीज़ों से आ, आ, मैं कुछ भी ना कुछ बनाता रहता था, क्राफ्ट वर्क या art वर्क। बेसिकली मैं जिस जगह से हूँ वहाँ पे ट्राइबल कम्युनिटी ज़्यादा है, तो उनसे हमेशा इन्फ्लुएंस होता रहा। हमेशा देखा कि वो नेचर से कैसे कनेक्टेड रहते हैं, उनकी चीज़ों को इस्तेमाल करते हैं, लाइक मिट्टी से वो कलर बनाते थे, घर को सजाते थे, नेचर से किस तरीके से नेचर से चीज़ें निकाल के वो अपने जैसे बैम्बूज से वो चीज़ें बना रहे क्राफ्ट वर्क। तो हमेशा ये चीज़ें मैं देखता रहता था, तो इंटरेस्ट हमेशा बना रहा, बट कभी सोचा नहीं था कि इसे वो प्रोफेशन में लेके जाना है। मेरी स्कूलिंग सब कुछ वहीं पे हुई, गवर्नमेंट स्कूल में, कॉलेज भी वहीं हुआ। तो फिर धीरे धीरे एक समय के बाद मुझे लगा कि इसको इन्हेंस किया जाए और सबसे एक समय के बाद क्या हुआ कि घर की आर्थिक स्थिति थोड़ी नाजुक थी और उस समय मुझे पैसे की ज़रूरत थी और एक आर्टवर्क ही था जिससे मुझे मुझे एक स्कूल में एक मौका मिला जहाँ पे मैं बच्चों को सिखा पाता था। तो और इतना सब कुछ करने के बाद मुझे लगा कि नहीं, इस फील्ड में मैं मुझे मेरे पास अगर ये चीज़ें हैं मैं शेयर कर सकता हूँ अगर समाज को, अपने लोगों को आसपास। तो मैंने बस इससे शुरुआत करी और मैंने सोचा नहीं था कि कभी आगे जाके इसको एज इतने प्रोफेशन इतना आगे लेके जाऊँगा।
बस इस तरीके से मैंने शुरुआत किया।
Um, जैसा कि आपने कहा कि आपने अपनी स्कूलिंग या फिर जितनी पूरी शिक्षा है आपने वहीं से हाँ। शुरू की। um, अगर मैं सिर्फ रांची की भी बात करूँ इन जनरल भी, तो art को लेके स्पेशली उतना अभी कॉन्वर्सेशन होता नहीं है, उतनी अवेयरनेस होती नहीं है।
हाँ जी।
हम खुद अ, मुझे याद है ट्वेल्थ के बाद अ, हमें वैसी कोई काउंसलिंग नहीं मिली थी, है ना, हर फील्ड्स को रिलेटेड कि आपके इंटरेस्ट के हिसाब से आप ऐसे काम कर सकते हो।
हाँ, हाँ, बिल्कुल।
आपके लिए कितना बड़ा चैलेंज रहा था उस वक्त, क्योंकि आपको पता है कि art समथिंग जिसको लेके आप पैशनेट हो और आपका काफ़ी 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 टैलेंटेड हो आप उसको लेकर, है ना, लेकिन उसमें किस तरीके से आगे बढ़ना है, कैसे अपने काम को एक्सपैंड करना है, है ना, वो जर्नी कैसे रही, कोई गाइडेंस रहा या फिर आपने खुद ही सब कुछ फिगर आउट किया?
हम्म। देखिए, जब तक मैं अपने होम टाउन में था तो अ, मेरे लिए था कि मैं जो करता था मुझे अच्छा ही लगता था और सबको लगता है जब तक गाइडेंस नहीं मिलता है, हमें पता नहीं चलता हम गलती क्या कर रहे हैं, तब तक तो सब कुछ अच्छा लगता है।
हम्म।
फिर धीरे-धीरे मुझे लगा, मैंने कोशिश किया कि अ, शायद कोई अच्छा गाइडेंस मिले, मैं कांटेक्ट करने की कोशिश करता था। उस समय उतना अ, बहुत ज़्यादा इंटरनेट का वैसा था नहीं, तो हम चीज़ें देख नहीं पाते थे कि दुनिया में क्या चल रहा है।
हम्म।
बट फिर भी अ, मैं कोशिश करता था कि जितना जहाँ से जो चीज़ें सीख पाऊँ। फिर एक समय के बाद मैंने अपने रांची आना शुरू किया। रांची में पता किया कि कहाँ पे अच्छे क्लासेस होते हैं, तो मैंने रांची में एक क्लास ज्वाइन किया। प्रवीण सर से मैंने सीखा यहाँ पे काफ़ी कुछ। और 2014 की बात है, बट सत्तर किलोमीटर मैं ट्रैवल करके ये क्लासेस करने के लिए रांची आता था। लगभग दो साल मैंने ये चीज़ करा। और art ऐसा चीज़ है ना, इसमें मटेरियल्स थोड़े से कॉस्टली आते, तो वो थोड़ा सा मेरे लिए चैलेंजिंग था। बट मैंने एक दो ट्यूशन्स पढ़ाना, क्लासेस लेना शुरू किया और इस तरीके से मैंने बस स्टार्ट किया कि हाँ अब मुझे करना है और इंटरेस्ट था, इसलिए आ, मैं थोड़ा मतलब खुद आ, कोशिश करता था कि कुछ नई चीज़ें जहाँ दिख जाए, नई चीज़ें मैं ट्राई करना चाहता था। तो मैं वैसे एक्सेप्ट कर लेता था चैलेंजेस कि हाँ ये मुझे करना है, इससे मैं क्या बना सकता हूँ, इससे क्या बना सकता हूँ।
हम्म, हम्म।
तो ये हमेशा से रहा, चैलेंजेस था काफ़ी, बट फैमिली ने सपोर्ट किया, दोस्तों ने सपोर्ट किया, तो मैं बस कर रहा हूँ।
बिल्कुल, मुझे लगता है कि जिस तरीके से आप चैलेंजेस को टैकल करते हैं वो आपकी आगे की जो जर्नी है उस पर काफ़ी डिपेंड करती है। आपने फिर kalakosh अम, की शुरुआत की, जो कि मुझे लगता है कि अब काफ़ी उसका जो होराइज़न है वो बड़ा हो गया है। आ, इसकी जो शुरुआत हुई थी वो किस मकसद के साथ हुई थी? उस वक्त आपके दिमाग में क्या कुछ एक विजन था जब ना, जब आपने kalakosh की शुरुआत की?
देखिए, मुझे अभी भी याद है कि जब मैं मैं बताया ना कि उस समय फिर मैंने एक जॉब कर रहा था, मैं एक स्कूल में पढ़ा रहा था। और फिर क्या होता था ना कि उसका टाइमिंग इतना था कि मैं सुबह से शाम ऑक्यूपाइड हो जाता था। मुझे एक समय के बाद लगा ना कि आ, और दूसरी चीज़ था कि मैं एक ऐसे छोटे से जगह से था जहाँ मुझे था कि मैंने ये चीज़ फेस किया है। मैं टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ तक मुझे नहीं पता था कि इसमें एकेडमिक पढ़ाई भी होती है इवन। तो क्या था ना, मैं चाहता था कि मैं वैसे ऐसे गाँव, ऐसे बच्चों तक पहुँचूँ, वहाँ तक पहुँचूँ जहाँ तक ये art पहुँचा ही नहीं है और उनको पता ही नहीं इसके बारे में।
हम्म, हम्म।
तो ये मेरा मोटिव था कि मैं वहाँ से निकल के मैं उन बच्चों तक ज़रूर पहुँचूँगा। तो फिर क्या था कि मुझे कुछ ऐसा प्लेटफॉर्म तैयार करना था जहाँ पे लोगों को अच्छी अ, सही चीज़ें बताई जाए जाए। और फिर मैं बीच में ट्रैवल करता हूँ, मुझे काफ़ी पसंद है, तो बीच में मैंने ट्रैवल भी किया तो मुझे समझ में आया कि हमारे बच्चे हमारे हमारे गाँव में ना मैं देखता हूँ बहुत टैलेंट है, बट उनको सही चीज़ें सही चीज़ें पता नहीं हो पाती, उनको सही गाइडेंस नहीं मिल पाता, ये प्रॉब्लम्स आते हैं।
हम्म।
तो मैंने डिसाइड किया कि मैं ऐसा प्लेटफॉर्म बनाऊँगा जहाँ पे मैं अच्छी ट्रेनिंग भी दूँगा और उनको एक प्लेटफॉर्म दूँगा जहाँ पे वो उस टैलेंट के बलबूते अर्न कर पाएँ और वो अपना एक लाइफ सेटल कर पाएँ। और आज धीरे धीरे ये kalakosh मतलब धीरे धीरे एक्सपैंड कर रहा है लोगों के सपोर्ट से।
बिल्कुल। अम, जब आपने ख़ासकर अ, ऐसे बच्चों को अम, कलेक्ट करना स्टार्ट किया जिनको art में इंटरेस्ट भी है, है ना? जिनको कुछ ऐसा गाइडेंस की ज़रूरत है, है ना? जिनको एक प्रॉपर इन्फॉर्मेशन, करेक्ट इन्फॉर्मेशन जिनको जहाँ पे मिल सके, उस वक्त क्या कुछ आप, क्योंकि अगर आप उनको सिखा रहे हैं या फिर आप उनके साथ कांस्टेंट कन्वर्सेशन में हैं, तो कुछ समस्याएँ होंगी जो आपको समझ में आई होंगी कि फ़िलहाल अगर हम art के फील्ड की बात करें तो हमारे राज्य में ये पूरी तरीके से एक्सपैंड नहीं हो पा रहा है या फिर उतनी चर्चा इस पर नहीं है, उसके कुछ, कुछ चैलेंजेस जो आपको नज़र आए होंगे वो क्या थे?
अ, मुझे लगता है कि अ, सही गाइडेंस नहीं मिल पाना एक चीज़ है और थोड़ा-सा मुझे लगता है कि अ, ये बात आपने सही कहा कि art को लेकर के अभी भी अवेयरनेस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
हम्म।
इसके बारे में बात करना, इसके बहुत सारे अ, वर्कशॉप्स वगैरह ऑर्गेनाइज़ कराना, ये सब ज़रूरी है क्योंकि अ, अभी भी हम बाहर की दुनिया से बहुत पीछे चल रहे हैं अ, art को लेकर के।
हम्म। हम्म।
मुझे लगता है कि इसमें काम करना बहुत ज़रूरी है और एग्ज़िबिशन्स वगैरह अगर होते हैं, वर्कशॉप्स होते हैं, तो अगर हमारे स्टूडेंट्स को वो मौका मिले अगर देखने को, समझने को, तो मुझे लगता है कि वो बहुत जल्दी एक्सपेंड कर जाएँगे।
हम्म। बिल्कुल, क्योंकि मुझे लगता है अप्रिशिएट तो हम सारे ही करते हैं।
एप्रिसिएशन की तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मैं मतलब एक artist के लिए सबसे बड़ी चीज़ होती है एप्रिसिएशन और मुझे भी लाइफ में मतलब बहुत अ, लोग एप्रिशिएट करते हैं।
बिल्कुल।
मैं सोशल मीडिया पे जब पोस्ट करता हूँ, लोगों के एप्रिसिएशन ज़रूर पढ़ता हूँ, सारे कमेंट्स, भले रिप्लाई दे ना पाऊँ, लेकिन पढ़ता ज़रूर हूँ।
हम्म, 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 हम्म।
पढ़ने से मुझे खुद मोटिवेशन मिलता है ताकि मैं और बेटर करूँ, ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ती है फिर।
बिल्कुल, और एक ऐसा भी लगता है कि कहीं सही डायरेक्शन में जा रहे हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल, हाँ, सही गलत क्या हो रहा है ये मेरे को उसी से पता चल पाता है।
अम, मुझे ऐसा लगता है कि आपकी जर्नी में जो एक सबसे बड़ा, अ, जो, अ, मैं कहता नी, नींव का पत्थर बनकर जो आया वो था जब रमणीक प्रोजेक्ट जो आपको मिला। मुझे लगता है रांची का कोई कोई ही इंसान होगा जिसने शायद आपके, अ, म्यूरल पेंटिंग्स को नहीं देखा होगा। एक तो इतनी खूबसूरत पेंटिंग्स है और बहुत मुश्किल है अगर आप वहाँ से गुजर रहे हैं और उसकी तरफ आपका ध्यान ना जाए।
जी हाँ।
ये प्रोजेक्ट किस तरीके से मिला, कितना लंबा ड्यूरेशन रहा और किस तरीके से आपने इसको एग्जीक्यूट किया?
मैं आपको एक बता एक बात बताता हूँ, पहली बार शेयर कर रहा हूँ। मुझे याद है अ, जिस दिन रमणीक रांची का प्रोजेक्ट मेरे पास अ, आया था, उससे 4 दिन पहले मैं न्यूक्लियस मॉल के बाहर खड़ा था और मैं वॉल देख रहा था कि कोई ऐसा वॉल मिले जहाँ पे मैं अपने आर्ट वर्क से लोगों को एक मैसेज दे पाऊँ या कुछ ऐसा आर्ट वर्क कर पाऊँ जिस मतलब पोस्टर्स चिपके रहते हैं ना हर जगह, तो मैं चाह रहा था कि आर्ट वर्क मुझे था कि अंदर से मुझे करना है, ऐसा कोई वॉल मिल जाए। तो मैं बहुत देर खड़ा रहा, एक अंकल बाहर निकले तो मैं सोचा उनसे बात करूँ। इवन उन्होंने कहा कि आप कल आना, कल ये होगा। तो रात का समय था, इवनिंग का, मैं अपने भाई के साथ खड़ा था और but touch wood I don't know कैसे ये हुआ, चार दिन के बाद मुझे कॉल आया कि ऐसा ऐसा प्रोजेक्ट्स है, आपको ये करना है। तो मैं तो अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहा था कि मुझे एक मिल जाए, बस मैं करके दिखा दूंगा।
हम्म।
तो बस मुझे वो मौका मिला। बाकी नगर निगम का जो नगर निगम का जो प्लान था उसके अकॉर्डिंग फिर मैंने पूरा एफर्ट डाला और वो पेंटिंग मैंने सोचा नहीं था इतना वायरल होगा। जब हमने शुरू किया एक साइड से वॉल, तो मैं देखा कि लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया और आपने जैसा बताया कि शायद ही कोई होगा जो कि वो पेंटिंग्स के बारे में या रमणीक रांची के इस प्रोजेक्ट के बारे में नहीं जान रहा होगा।
बिल्कुल। अम, आपकी जो बिकॉज़ आपको एक ऑब्वियसली इतने लार्ज प्रोजेक्ट्स में अगर आप काम करते हो तो आपको एक पूरी टीम की ज़रूरत है।
जी बिल्कुल।
अम, ये जो टीम आपने किस तरीके से लोग आपने जुटाए, बिकॉज़ मुझे मुझे ऐसा लगता है कि ये एक तो बहुत डिफ़िकल्ट भी हो जाता है क्योंकि आपको सही लोग चाहिए, है ना, जो जिस तरीके की आपकी विजन है वो उस पर उस तरीके से खड़े उतर पाएँ।
बिल्कुल।
तो ये टीम आपने किस तरीके से एकजुट किया?
देखिए, शुरुआत में तो लोगों का भरोसा भरोसे वाली बात हो जाती है इस चीज़ में। अगर बड़े प्रोजेक्ट है तो आपको बड़ी टीम चाहिए होती है।
हम्म। हम्म, हम्म,
तो क्या होता है कि आप हमेशा बड़ी टीम को अपने साथ नहीं रख सकते, क्योंकि आपके पास अगर प्रोजेक्ट आया तो तुरंत आपको बड़ी टीम चाहिए। तो मैंने क्या किया कि मैं बचपन से जहाँ बड़ा हुआ, तो मैंने क्या किया, सबसे पहले तो जिन पेंटर्स को देख के मैं बड़ा हुआ था, जो लिखते थे या पेंटिंग करते थे, तो इंटरेस्ट था तो बचपन से देखता था, कॉन्टैक्ट्स बने हुए थे। तो मैंने अपने गाँव में पहले ट्राई किया कि जितने पेंटर्स हैं उनको इकट्ठा किया मैंने, फिर उनको बुलाया रांची, फिर एक साइड से मैंने काम शुरू कराया। तो धीरे धीरे लोग जुड़ना शुरू हुए एक से दो करके। और कुछ ऐसे artist या पेंटर्स हैं या फिर लोग हैं जो कि पेंटिंग करते हैं, उनके पास ऐसे प्लेटफॉर्म की दिक्कत है, तो वो लोग आप मेरे से कांटेक्ट करते हैं, मैं उनका काम देखता हूँ और मुझे लगता है कि उनके अंदर वो चीज़ है, वो उनका स्किल अच्छा है, वो काम करने के लिए करना चाहते हैं, तो मैं उनको ज़रूर मौका देता हूँ अपने प्रोजेक्ट्स में।
हम्म। तो अगर अभी भी मान लीजिए अगर हमारे कोई दर्शक देख रहे हैं और उनको आ, कला में उनकी दिलचस्पी है तो वो आपको कांटेक्ट कर सक-, अगर टैलेंट है उनमें और उनको इंटरेस्ट है।
हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। अ, अगर आप अपने ऊपर काम करना चाहते हैं, आप इसको इस इस फील्ड पे आगे बढ़ना चाहते हैं, तो ज़रूर एक बार कांटेक्ट कीजिए। मेरे से जितना होगा, मुझे जितना आता है मैं ज़रूर आपसे शेयर करूँगा और आपके लायक जो भी ऐसा काम जो कि मैं अपनी टीम में आपको इन्वॉल्व कर सकता हूँ, तो ज़रूर मेरे साइड से ये रहेगा।
हम्म, हम्म। अम, मुझे एक जो सबसे ख़ास और जो मुझे सबसे पसंदीदा जो मुझे आपके काम में एक पसंद आई चीज़, वो किस तरीके से डिस्कार्टेड जो सामान है ना, वेस्ट मटेरियल्स जैसे हम जिसे हम ऐसे कबाड़ी समझ कर फेंक देते हैं, उसको कितनी खूबसूरती से आप और आपकी जो टीम है वो ट्रांसफॉर्म कर दी है। और कई बार मैं खुद ही हैरत में आ जाती हूँ कि ये आइडिया इन लोगों ने किस तरीके से इस पर काम किया होगा। आ, क्या क्या कुछ आइडिया था कि आप लोगों ने शुरू से किस तरीके से डिस्कार्डेड मटेरियल्स पे काम करना आप लोगों ने शुरू किया था?
देखिए, एक artist क्या होता है ना, एक artist की सबसे प्लस पॉइंट क्या होता है उसके अंदर कि वो किसी भी चीज़ को विजुअलाइज़ कर पाता है, वो उसका फ्यूचर देख पाता है कि इस जैसे ये पॉट रखा हुआ है, इस पॉट को देख के मैं ये सोच सोच सकता हूँ कि इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो जब हम अ, मैं बादलों को देखता हूँ ना तो बचपन से आदत था कि मैं उसमें एक कलाकृति ढूंढता था कि ये किसका शेप दिख रहा है, तो ये बचपन में हमेशा गे, गेम खेलता रहता था मैं। तो ये चीज़ रहा ना, तो अभी भी कोई चीज़ देखता हूँ तो मुझे लगता है कि इससे क्या बना सकते हैं। तो ऐसे ही हमने प्लान किया कि जो स्क्रैप हम फेंक देते हैं तो क्यों ना इसको यूटिलाइज़ करके इससे कुछ ऐसा art पीस बनाया जाए।
हम्म, हम्म।
ये चीज़ें बाहर होती है, मतलब हमारे आसपास हम लोग यहाँ पे लोकली बहुत ये कम देखते हैं। तो मैंने सोचा कि इस कॉन्सेप्ट में काम करते हैं और फिर स्क्रैप ढूंढना थोड़ा चैलेंजिंग था हमारे यहाँ के लिए, और स्क्रैप वाले के पास जाके उनको समझाना कि हम इसको ऐसे यूज़ करेंगे, वो थोड़ा चैलेंजिंग था स्टार्टिंग में।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
बट फिर हमें हमने स्क्रैप कलेक्ट करना शुरू किया और फिर अभी धीरे-धीरे उस पर काम कर रहे हैं और लोगों को बहुत पसंद आ रहा है ये चीज़।
अ, मुझे लगता है शायद आपका कोई करंट प्रोजेक्ट भी है जिस पर आप इस, इस तरीके से डिस्कार्डेड मटेरियल्स पर ही काम कर रहे हैं।
अ, जी हाँ, अभी हम अ, खेलगांव के पास, रांची के खेलगांव के पास अ, होटवार जेल के पास एक प्रोजेक्ट कर रहे हैं, जहाँ पे अ, हम पूरे पाथवे को पूरा हम इस तरीके के मटेरियल से हम ब्यूटिफिकेशन का काम कर रहे हैं, ताकि लोग उधर जाए, एक, एक ऐसा स्पॉट बने।
हम्म, हम्म।
फिर दूसरा हम रांची के बाद हम चाह रहे हैं, मेरा मेन मोटिव होता है मैं रांची को जितना दे पाऊँ, जितना अच्छा से अच्छा आर्ट वर्क वो देने की पूरी, पूरी कोशिश कर रहा हूँ मैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। अम, जैसा कि हमने शुरुआत में कही थी कि कला एक ऐसा art ये फॉर्म है ना जिससे आप सोशल मैसेजेस जो है ना उसको दे सकते हैं, और क्योंकि लोगों में वो ठहराव होता है कला को देखने के बाद, वो जानना चाहते हैं है ना कि, अ, किस तरीके से बनाया होगा या फिर क्या कुछ सोशल मैसेजेस है या ऐसे भी क्या कुछ मैसेजेस ये, अ, art फॉर्म देने की कोशिश कर रही है। क्या अपनी जर्नी में कभी, अम, अपने art फॉर्म के ज़रिए किसी सोशल मैसेज पर बात की आपने यहाँ रांची में?
हाँ बिल्कुल, जब भी मौका मिला मैंने किया है। इवन मुझे याद है मैं हमेशा धुरवा डैम जाया करता था मैं दोस्तों के साथ, तो एक वॉल मुझे नज़र आया बहुत ही आ, मतलब उस वॉल पे बहुत सारे लोगों ने बहुत चीज़ें लिख रखी थी, डैमेज था वो काफ़ी ज़्यादा लोग, बट इतने सारे लोग वहाँ पे जा रहे थे। तो मुझे लगा कि क्यों ना एक ऐसा आर्ट वर्क किया जाए इस जगह पे कि लोगों को एक मैसेज मिले। और मैं इनने एक नोटिस किया था एक चीज़ कि जनरली अगर जो लोग रांची से उनको पता है कि धुरवा डैम में कितने लोगों ने बॉटल्स वगैरह फेंक देते हैं, तो मैंने सोचा कि पेंटिंग के थ्रू एक मैसेज देते हैं।
हम्म, हम्म।
तो मैंने वहाँ एक, एक फ़िश बनाया था जो अम्ब्रेला लिए हुए है और लोग ऊपर से बॉटल्स फेंक रहे हैं और वो खुद को और अपने बच्चों को बचाने की कोशिश कर रही है।
हम्म।
तो अ, मैंने देखा कि अ, वो पेंटिंग्स अभी तक मैं जाता हूँ, 2-3 साल साल हो गए मुझे लगता है, अभी तक वो पेंटिंग्स वैसी है, अ, और लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया और मुझे बहुत खुशी हुई कि चलो अ, हमने एक मैसेज के लिए काम किया। और उसके अलावा हम जाते हैं ग्राउंड लेवल पे जाके कभी-कभी हम वैसे लोगों से मिलते रहते हैं जो कि इस फील्ड में काम करना चाहते हैं।
हम्म, हम्म।
तो जितनी कोशिश होती है हम करने की कोशिश करते हैं।
Um, जैसे चित्रकला तो वो कला का जो फॉर्म है मुझे लगता है काफ़ी वक्त से चला आ रहा है, लेकिन अगर हम स्पेसिफिकली वॉल पेंटिंग्स की या म्यूरल पेंटिंग्स की बात करें तो मुझे इन जनरल भी मुझे लगता है नाइनटीन सेवेंटीज़ या एटीज़ के टाइम पे था जब वॉल पेंटिंग्स बहुत ज़्यादा you know लोगों ने उसका इस्तेमाल करना शुरू किया था।
हम्म।
रा-, रांची में स्पेस-, भारत में अगर बात करें तो, अ, काफ़ी टाइम हो गया है, हाँ, लेकिन वो भी मुझे लगता है मुंबई या दिल्ली या फिर चेन्नई जैसे जगहों में काफ़ी इसको यूज़ किया गया है।
तो बहुत पुराना। हाँ।
लेकिन, अ, अगर हम रांची की स्पेसिफिकली बात करें तो उम, आपको दिख जाएगा, लेकिन लोगों का उतना पार्टिसिपेशन नहीं रहा है उसको लेके या वॉल पेंटिंग्स को लेकर, है ना। आ, जब आपने इस आर्ट फॉर्म को एक्सप्लोर करना स्टार्ट किया तो क्या शुरू से वॉल पेंटिंग में आपका इंटरेस्ट था या फिर इसकी तरफ आपका इंटरेस्ट कैसे डाइवर्ट हुआ?
आ, क्या हुआ कि मैं बीच में आ, बहुत सारे एग्जीबिशंस में भी पार्टिसिपेट किया, कुछ नेशनल कुछ इंटरनेशनल्स भी।
हम्म।
आ, फिर इसके बाद अभी एक समय के बाद मुझे लगा कि पेंटिंग से हम एक छोटा पेंटिंग बनाते हैं, उसमें हम भले मैसेज दे रहे हैं, वो एक गैलरी में लगता है, लिमिटेड लोग देख रहे हैं, क्यों ना हम स्ट्रीट को ही गैलरी बना देते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो हमने सोचा कि इस बड़े वॉल को एक कैनवस बनाते हैं और इस कैनवस पे ऐसा काम करते हैं कि हर एक लोग के लिए गैलरी बन जाए।
हम्म।
तो जो रमणीक रांची हमने किया था, कहीं ना कहीं मैं बोलूँ तो मुझे एक अपॉर्चुनिटी मिला कि मैं उसे इस तरीके से प्रेजेंट कर पाऊँ। तो मैं एक वॉल को एक गैलरी की तरह देखता हूँ, एक कैनवस की तरह देखता हूँ और मैं इसे उस तरीके से ही काम करता हूँ कि ये लोगों तक पहुँचे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको देखें। तो मेरे लिए लगता है wallpainting का काम सबसे बेस्ट है, बहुत इंटरेस्टिंग है और लोग बहुत पसंद करते हैं।
हम्म। आ, जब आपने विकास अपनी जर्नी की शुरुआत की तो मुझे लगता है कि रिस्क फैक्टर हमेशा से एक होता है कि आपके बैक ऑफ द हेड में रहता है कि काम तो कर सकता है लेकिन क्या अगर काम नहीं किया तो, और मैं अपना इतना टाइम कहीं ना कहीं मैं अपना एक पार्ट दे रहा हूँ उस, अ, पूरे प्रोजेक्ट को।
बिल्कुल बिल्कुल।
अम, जब आप शुरुआत कर रहे थे तो क्या वो एक फैक्टर रहा था आपके हेड में कि, कि what if वैसा रिजल्ट नहीं हो पाया इसका?
हाँ, kalakosh की शुरुआत करने से पहले ना जब मैं जॉब मैं एक टीचिंग प्रोफेशन में था, बट जब उस समय मेरे लिए वो जॉब काफ़ी इंपॉर्टेंट था, बट जॉब छोड़ रहा था तो घर वाले भी मना कर रहे थे, फ्रेंड्स भी मना कर रहे थे। बट हाँ, एक रिस्क फैक्टर था कि कुछ तो हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। और आप देखेंगे तो जनरली इस फील्ड में थोड़ा सा लोग कतराते हैं, आज भी पेरेंट्स जल्दी एग्री नहीं करते इस चीज़ के लिए। तो फिर भी मैंने रिस्क लिया क्योंकि मुझे मुझे लग रहा था बस काम को थोड़ा अलग तरीके से करना है।
हम्म, हम्म,
और मेरा है कि मैं चार चीज़ों पे बहुत ध्यान देता हूँ और मैं बोलता हूँ भी आज के यूथ को कि अगर किसी भी फील्ड में अगर आपको आगे बढ़ना है ना तो ये चार चीज़ों पे ध्यान दें। पहला आपको बिहेवियर, बिहेवियर बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत मैटर करता है।
हम्म,
दूसरा कि आप टाइम के पंचुअल बहुत रहिए, टाइम का पंचुअल होना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी का काम करें टाइमली पंचुअलिटी के साथ करें। तीसरा ये मनी माइंडेड ना रहे, आप पहले अपने काम पे फोकस करें, अपने क्राफ्ट पे काम करें। तो मैं इन तीन चार चीज़ों पे और बहुत ध्यान दे के मैं काम कर रहा था। तो था अंदर से मुझे भरोसा था कि मैं कर लूँगा, बाकी नो डाउट मेहनत तो मैंने किया है, बीस-बीस घंटे आज भी मैं काम करता हूँ।
हुँ, हुँ।
तो
कभी ऐसा कोई पॉइंट था जब लगा कि अब बहुत ज़्यादा एफ ये एफर्ट लगाना पड़ा है या फिर गिव अप करने का कभी मन किया हो कि शायद इससे आगे नहीं जा पाऊँगा?
होता है ऐसा, कभी-कभी होता है।
हुँ, हुँ।
इसमें मैं इंसान हूँ इसलिए झूठ क्या बोलना, इसमें सच्चाई है कि ऐसा होता है। मतलब कई बार ऐसा होता है कि मुझे लगता है कि नहीं आ, मैं क्या कर रहा हूँ, मुझे खुद समझ नहीं आता और डिमोटिवेशन वाला चीज़ आता है मेरे पास बीच-बीच में।
हुँ, हुँ।
बट ठीक है, उसके लिए टैकल कर टैकल करने के लिए मेरा एक चीज़ है, मैं थोड़ा ब्रेक लेता हूँ, थोड़ा घूम के आता हूँ, ट्रैवल करता हूँ।
टैकल कैसे करते हैं? हुँ, हुँ।
ट्रैवल से मैं बहुत चीज़ सीखता हूँ और उसी से फिर खुद को मैं मोटिवेट हो जाता हूँ। मतलब थोड़ा ब्रेक लेता हूँ मैं और ट्रैवल करता हूँ।
अ, मुझे ऐसा लगता है कि जितना पैशनेट है आप अपने काम को लेकर, कहीं न कहीं आप वापस वो एक तरी आपके लिए वो एक होम हो गया है कि वापस वहाँ पर आना ही है मुझे।
हाँ, मतलब एक नशा हो गया, एक आप बोल सकते हैं कि ठीक है, मतलब ये अब मैं काम नहीं करूँ तो मुझे प्रॉब्लम होती है।
हुँ, हुँ। बिल्कुल। अ, मुझे ऐसा लगता है कि एक तरीके से ये जो म्यूरल पेंटिंग्स है ना, हमारे अम, राज्य के लिए भी और इन जनरल भी बहुत ज़्यादा काम इसलिए करता है क्योंकि हम अपने शहर को साफ़ हम सारे ही रखना चाहते हैं। लेकिन जितनी दशा हमने यहाँ पे जो वॉल्स है उसकी ख़राब करके रखी है या फिर ऐसे भी आस-पास की आते-जाते अ, लोगों की आदत है थूक देने की, है ना?
बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन अगर आप उसी जगह को इस तरीके से ट्रांसफ़ॉर्म कर देते हैं तो लोग थोड़ा उसको देख के थोड़ा हिचकिचाने लगते हैं। आपने ये चीज़ नोटिस की है?
हाँ, इसके बारे में मैं क्या बोलूँ, जब मैं रमणीक रांची कर रहा था तो ऐसे बहुत सारे चैलेंजेस थे जो हमने फेस करा। मैंने लोगों को कितना समझाया कि हम काम कर रहे हैं, आप वहाँ पे गंदा मत फैलाओ, लेकिन वो मानते नहीं थे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
अगर आप वॉल वहाँ पे है तो उनका कहना था कि मैं यहाँ पे हूँ, वॉल तो वहाँ पे, मैं यहाँ पे थूक रहा हूँ।
हाँ, हाँ।
तो ये चैलेंजेस थे, बट मैंने एक चीज़ नोटिस किया, इवन आप अभी जाएंगे तो रमणीक रांची जहाँ जहाँ wallpainting है वहाँ पे कचरा आपको फेंका हुआ कम दिखेगा पहले की कंपैरिजन।
हुँ, हुँ।
पहले बहुत ज़्यादा ये चीज़ था, तो फ़र्क पड़ता है, धीरे धीरे सोच बदल रहा है।
हुँ, हुँ।
और मुझे लग रहा है रांची में आने अभी जो समय है ना, अभी ये सारे ट्रेंड्स आ रहे हैं और आने वाले चार पाँच साल में आप देखेंगे बहुत जल्दी लोगों के सोच बदल रहे हैं इस तरीके के art को लेकर के और wallpainting को लेकर के।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। आ, आपकी जर्नी में कौन-सा ऐसा पॉइंट रहा था जब आपको लगा कि जो अचीव करने मैं निकला था ना, कहीं न कहीं कुछ पार्ट मैंने वो अचीव किया है या फिर आ, इ- मुझे अब लग रहा है कि जो डायरेक्शन है मेरा सही है, जिस तरीके से रिस्पॉन्स आ रहा है या फिर जिस तरीके से आपको वो जो आपका एक ड्रीम लेके आप चले थे ना, उसको जिस तरीके से आप एग्जीक्यूट होते हुए देख रहे थे?
अ, अ, जब मैं बीच में सोच रहा था कि पता नहीं मैं सही सही कर रहा हूँ नहीं कर रहा हूँ, बट अ, कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स थे जो करने के बाद मुझे लगा कि नहीं, कहीं ना कहीं लोगों के इमोशंस भी जुड़े हैं इसके साथ और एक रिस्पॉन्सिबिलिटी अब मेरे ऊपर आ गई है, क्योंकि अब लोग देखते हैं मेरे काम को, जज करते हैं मेरे काम को और जिस तरीके से लोगों का रिस्पॉन्स मिलता है, इवन मैं आज यहाँ पे भी आपके साथ बैठा हूँ तो आज से मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी और बढ़ जा रही है कि मुझे और इससे बेटर करना है, तो मैं गिव अप के बारे में अब सोच नहीं पाऊँगा, नहीं सोच सकता हूँ।
हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
मैं इसे और बेटर करने के बारे में ही सोचूँगा।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो कई ऐसे मौके आते हैं जब लगता है, लेकिन लोगों का सपोर्ट और रिस्पॉन्स इतना अच्छा होता है कि वो वापस से मुझे पुश करता रहता है हमेशा आगे बेटर करने के लिए।
अम, मुझे art में एक जो ख़ास चीज़ होती है ना कि आपको उसको हमेशा से एक इवो आप इवॉल्व करते रहते हैं ना कि और लोग इसी तरीके से रिलेट भी कर पाते हैं।
बिल्कुल।
अम, आपकी एक ड्राइंग थी जो मुझे बहुत पसंद आई थी अम, जिसमें आपने एक बच्ची के पैर बनाए थे जिसमें एक पैर में उसने स्कूल शूज़ डाल रखा था और दूसरे में बेसिकली उसके पैर में अलता लगा हुआ था और एक जंजीर बंधी हुई थी।
हाँ जी। बंधी हुई थी।
और एक काफ़ी खूबसूरती से आपने डिपिक्ट किया था किस तरीके से जो गर्ल चाइल्ड है हमारे कंट्रीज़ में, उनको एजुकेशन और मैरिज को लेके जो एक खींचातानी बनी रहती है।
लेके, हाँ।
और मैं उस वक़्त सोच भी रही थी कि किस तरीके से ये आइडियाज़ आप लेकर आते होंगे या फिर हर जो प्रोजेक्ट है, वो क्या कभी प्रेशराइज़ हो जाते हैं कि किस तरीके से मुझे बेटर करना है या वो आइडिया गेन करने का प्रोसेस क्या होता है?
देखिए मैंने जैसा स्टार्टिंग में बताया कि मैं थोड़ा ट्रैवल करता हूँ तो चीज़ें देखता हूँ जब बाहर, या फिर मैं बहुत सारे artist लोगों का काम भी देखता हूँ, तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें मिलती हैं जहाँ से थोड़ा रेफरेंस मिल गए, नेचर से कुछ सीख लिया हमने और ट्रैवल करते हुए कुछ सीख लिया।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
सबको कनेक्ट करता हूँ और जब चीज़ें क्या करनी है उसके ऊपर थोड़ा सा सोचना पड़ता है, पेपर वर्क करता हूँ सारा चीज़ें पे, सारी चीज़ों पे।
हुँ, हुँ।
और इस तरीके से मतलब प्रोसेस करें, थोड़ा टाइम लगता है कि क्या करना है, कैसे करना है, क्या बेटर हो सकता है इस एनवायरनमेंट के हिसाब से, वो सब कुछ सोचते हुए फिर हमने हम उस पर काम करते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
कई बार ऐसा होता है कि हमारा डिसीजन गलत भी होता है, फिर हम उसको चेंज भी करते हैं, तो ये सब चीज़ होता रहता है।
हुँ, हुँ।
और जैसे जैसा समय के साथ प्रोजेक्ट चैलेंजेस आते हैं हम लोग उसको।
आम आप खुद भी इवॉल्व करते हैं और आप खुद भी मुझे लगता है ये जर्नी ही है जिसमें आप हर दिन कुछ सीखते हैं।
हाँ, एक जर्नी है, हर दिन हर दिन कुछ सीखते हैं, इसमें कुछ एक नहीं है कि ये परफेक्ट है, तो वो चेंज होते रहता है समय के साथ।
हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ। अम, जैसे कि आपने कहा कि इंस्पिरेशन की बात, मुझे लगता है कि हम हर अगर हम किसी भी जर्नी में हो तो कोई ऐसे इंडिविजुअल या फिर कुछ कॉन्सेप्ट होता है जो हमें थोड़ा इंस्पायर करता है। art की अगर आपके फ़ील्ड की बात करें तो कौन से ऐसे अम, फेम artist रहे हैं जिनकी जिनके वर्क ने आपको कॉन्स्टेंटली इंस्पायर किया?
देखिए इसमें मैं ऑनेस्ट रिव्यू दूँ तो मैं इंडिविजुअल किसी artist को मैंने फॉलो नहीं किया है, क्योंकि सच में बताऊँ मुझे नॉलेज ही नहीं था इसके बारे में कि कौन artist है, कौन क्या करता है नहीं करता है।
हुँ, हुँ।
ये तो मुझे मैं इंस्पायर होता हूँ अपने आसपास के लोगों से, अपने फैमिली मेम्बर्स से, अपने दोस्तों से और अपने हालातों से।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
मैं किसी पर्टिकुलर किसी artist को ऑनेस्टली बता रहा हूँ, मैं मैंने किसी को फॉलो अप नहीं किया कि मैं इन्हीं के काम को फॉलो कर रहा हूँ, इनके जैसा।
हुँ, हुँ।
आप देखेंगे मेरा प्रोफाइल में या हर जगह तो आपको वेरिएशन दिखेगा मेरे काम में, मैं एक तरह का काम नहीं करता हूँ।
हुँ, बिल्कुल। हुँ, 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 हुँ।
तो इंस्पिरेशन मेरे दोस्त हैं, मेरे अपने लोग हैं, मेरे फैमिली है।
हुँ, हुँ।
तो हमेशा से मेरे साथ यही लोग रहे हैं, तो मैं इन्हीं को इंस्पिरेशन मानता हूँ।
बिल्कुल, कहीं न कहीं जो एक्सपीरियंस आपका रहा, जो जर्नी रही उससे आप इंस्पायर हो रहे हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
अम, 2015 में आपने kalakosh की शुरुआत की, अब 7 साल हो चुका है। आपकी जो जर्नी है मुझे लगता है यहाँ पे थोड़ी और लंबी रही है यहाँ पे।
बिल्कुल।
शुरुआत से लेकर अब तक अगर लोगों की पर्सपेक्टिव में भी आपको क्या कुछ डिफरेंस नज़र आया है? अ, स्टार्टिंग में जो आपको लगा हो कि शायद ये चैलेंज हो सकता है मेरे लिए खुद को एस्टैब्लिश करना, लेकिन अभी क्या कुछ बदलाव दिखा है?
बिल्कुल, बहुत ज़्यादा बदलाव दिखा है। मतलब मैंने स्टार्ट किया था तो बहुत सारे लोग बोल रहे थे क्या कर रहे हो इस फील्ड में, कुछ ऐसा होना नहीं है। और इवन मैं जो लोग भी देख रहे हैं उनको पता है कि जो भी art फील्ड में होंगे उनके साथ ये चैलेंजेस आता होगा।
हुँ, हुँ।
बहुत सारे लोग बोलते होंगे इस फील्ड में कुछ नहीं रखा हुआ, इसमें कुछ नहीं हो सकता। बट इवन लोगों को पता होना चाहिए कि art फील्ड में जितने artist हैं ना, आज हम जो भी पहन रहे हैं या जो भी चीज़ों पे घूम रहे हैं ना, वो हर चीज़ डिज़ाइन किया हुआ एक artist का ही है।
हुँ, हुँ।
artist के बिना ये कुछ हो नहीं सकता है।
बिल्कुल। हुँ, हुँ।
तो ये चैलेंजेस आते थे, फेस करना पड़ा स्टार्टिंग में। मुझे भी कभी-कभी खुद पे यकीन नहीं हो रहा था कि सही कर रहा हूँ या नहीं, तो बट फिर भी खुद पे भरोसा था कि कुछ अच्छा कर लेंगे।
हुँ, हुँ।
और धीरे-धीरे अभी आके लोग अ, काम का रिस्पेक्ट करते हैं।
हुँ।
इवन मेरे काम को अब समझ चुके हैं, तो अब ज़्यादा कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
हुँ, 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 हुँ। हाँ, मुझे क्योंकि अल्टीमेटली मुझे लगता है कि कन्वर्सेशन की कमी होती है। एक बार क्योंकि हमें हम एक्सेप्ट नहीं करते क्योंकि हमें इन्फॉर्मेशन नहीं होती और एक बार जब हम बात करना शुरू करते हैं ना या फिर हम वो रिजल्ट्स देखना स्टार्ट करते हैं, तो वो समझ बैठ जाती है हमें।
हाँ, रिज़ल्ट देखना। जी बिल्कुल।
अम, जैसा आपने कहा कि उतनी अम, आपकी खुद की आपने जर्नी से सीखा है किस तरीके से अभी art को लेकर कितना स्ट्रगलिंग रहा आपके लिए ये पूरा सफ़र। अम, वो दर्शक खासकर जो आपको देख रहे हैं, जो यंग है अभी और इस फील्ड में कुछ इंटरेस्ट है उन्हें और कुछ इन्वेस्ट करना चाहते हैं, लेकिन वही जो हम जो मैंने कहा कि उतना सपोर्ट नहीं है, उतना कॉन्वर्सेशन नहीं है, तो थोड़ा हिचकिचाते रहते हैं।
हिचकिचाते हैं।
उन्हें अगर कुछ मैसेज देना हो तो उनसे आप क्या कहोगे?
अम, अ, उनको मैं एक ही चीज़ मैसेज देना चाहूँगा कि अ, पहले अपने ऊपर पहले काम करें।
हुँ, हुँ।
मतलब अपने क्राफ्ट को, अपने art को इतना स्ट्रॉन्ग कर लें कि आपको कभी भी काम ढूँढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। टचवुड अ, जब से मैं काम कर रहा हूँ, मैंने कभी भी काम के लिए सामने से किसी को अप्रोच नहीं करा है।
हुँ, हुँ।
अ, लोग अ, मेरे पास काम लेकर आए हैं, मुझे जॉब के लिए कहीं ढूंढ दौड़ना नहीं पड़ा, जॉब मेरे पास आया है। तो मेरा कहने का मतलब है आप भी अपने आप को इतना स्ट्रॉन्ग कर लीजिए, अपने काम को इतना स्ट्रॉन्ग कर लीजिए, अपने स्किल को इतना स्ट्रॉन्ग कर लीजिए कि जॉब ढूंढते हुए आप तक आए, आपको एक रिज्यूमे बना के जॉब के पीछे दौड़ना ना पड़े।
हुँ, हुँ। बिल्कुल और ये एक ये मुझे लगता है इस जर्नी में एक जो सबसे ज़रूरी चीज़ होती है कि किस तरीके से आपको अपने हेड को स्ट्रॉन्ग करने की ज़रूरत है।
हाँ, हेड स्ट्रॉन्ग करना, क्योंकि ये आजकल अ, आजकल के यूथ में है कि बहुत जल्दी हार मान जाते हैं।
हुँ, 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 हुँ।
ये समय देना पड़ता है, ये मैं मानता हूँ, मैंने भी समय दिया है बहुत।
हुँ, हुँ।
तो आपको किसी भी फील्ड में आप हो तो आपको थोड़ा समय देना पड़ेगा, तब वो फील्ड आपको रिजल्ट देगा।
हुँ। अ, बिल्कुल अ, कहीं भी अ, जिस तरीके से आपने खुद ही कहा कि मैं 20-20 घंटे आज भी है कि मुझे बिल्कुल 20-20 घंटे मुझे काम करना होता है और मुझे लगता है कि इतनी अगर पैशन नहीं हो तो अ, इस फ़ील्ड में सक्सेस मिलना बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है और art मुझे लगता है कि लोगों में वो पैशन ले ही आता है जब आप उस फ़ील्ड में काम करने लग जाते हैं।
आज भी काम करता हूँ 20-20 घंटे। अ, बिल्कुल ये सच्चाई है। और एक चीज़ मैंने नोटिस करा है कि अ, art कभी मरता नहीं है। अगर आप शायद बहुत सारे ऐसे लोगों को मैंने देखा है जब हम फील्ड पे काम करते हैं, लाइक एयरपोर्ट के अंदर भी हमारी पेंटिंग्स है, एयरपोर्ट में जब हम काम कर रहे थे तो वहाँ जितने स्टाफ्स थे तो उनके पास अच्छा जॉब है, सब कुछ है, लेकिन जिनके अंदर art मतलब वो कभी बचपन में किए हैं, उनका इंटरेस्ट है, तो कहीं ना कहीं वापस से वो जाग गया।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
लोग रुक के एक एक दो दो घंटे तक देख रहे हैं, उनका इंटरेस्ट वो दिख रहा था।
हम्म, हम्म।
और वो अब पचास साल के भी हो गए ना तो वो art फिर से ज़िंदा हो जाता है और फिर से करने का वो मन करता है।
बिल्कुल, बिल्कुल। अम, विकास, आपकी जो जर्नी रही है, मुझे लगता है कि काफ़ी लोगों को इसने इंस्पायर किया होगा। अ, जिस तरीके से अ, ना सिर्फ रांची को बल्कि पूरे राज्य को आप जितनी खूब खूबसूरत खूबसूरत र- रूप दे रहे हैं आप, अम, लोग को art अप्रिशिएट करने में भी मदद मिल रही है और हमें पसंद भी आ रहा है।
होप सो अगर।
अ, मैं चाहूँगी कि जितना आपका अभी सक्सेस रहा है, आगे का जर्नी और सक्सेसफुल रहे और नए नए अचीवमेंट्स रहें। अम, इसी के साथ हम अपने कार्यक्रम के अंतिम कड़ी पे आ चुके हैं। हमें दीजिए इजाज़त, हम आपसे फिर मिलेंगे अ, nayidishyein की अगली कड़ी में। तब तक के लिए शुक्रिया। पच्चीस मिनट में वाइंड अप दिखाई करी ना तो।